हलो नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे जन्रल एम्पें मित्रा पर आर्थिक स्वागत थे हैं स्टाफ सेलेक्शन कमिशन यानि SEC के दुवारा MTS एन हवलदार के बदो पर भरती का ओपिसल नोटिपिकिशन जारी कर दिया गया है तो यह चलते हैं स्क्रीन की और और जानते हैं कुछ मुख्ये बाते इस परती के बारे में तो यह है इसका ओफिसल नोटिपिकिशन इस नोटिपिकिशन में सबसे पहले हम इसकी फॉर्म भरने की स्टार्ट और अंतिम तारिकी बात करें तो स्टार्टिंग डेट 27-214 रकी गई है वही कि आंतिम दिना 31-7-204 रकी गई है और इसकी परिक्ष्य की बात करें तो इसकी động परिक्षर अससमभावित है कि अक्टुमवर और नॉमबर 21-24 में कराई चाहे दोस्तों यह एक इसी प्रिक्सा है जिसमें अवेदब को सिर्फ एक ही एक्जाम देना होता है और आपके हाथ में सरकारी नौकरी होगी तो और कुछ बातें देखते हैं हम इस वेकेंसी के बारे में यह तो हो गए इसके करे जाने की मुट्टी तारीक है और जहां तक हम इसकी पेस्केल की बात करें तो इसमें पेस्केल साथ है आई हम देखते हैं कि किस पॉस्ट के लिए कितनी तो इसमें बताया गया है कि MTS के पदो पर 4887 पोस्ट हैं जबकि हवलडार के पदो पर 3449 पोस्ट हैं तो आप दोनों में से किसी के भी लिए अपलाई कर सकते हैं अब इसके अंदर एज लिमिट के बारे में बात करें तो आविद्दक एक आठ दोजार चोईस को 18 वर्स या 27 वर्स अधिक्का नहीं होनी चाहिए आविव की छूट की सिमा की बात करें तो इसमें कि नियुनतम आयू 28 से 25 वर्स तक है और हवलदार के पदों पर 28 से 27 वर्स है वही हम एज की छूट की बात करें है करें तो रेश्टी हैसी के लिए 5 वर्स हैं वो भी सी के लिए 3 वर्स हैं पी डवल्यूड अन्रिजर्व के लिए 10 वर्स है पी डवल्यूडी ओबिसी के लिए 13 वर्स है और पी डवल्यूडी सेस्टी के लिए 15 वर्स है और वहीं एक सर्विसमेंड के लिए 3 वर्स की छूट दी गई है और छूट के लिए आप इस ओपिसल नोटिफिकेशन या हमारी ओपिसल वेबसाइट पर जा सकते हैं कि एक और बड़ा बदाव किया है अपने एक्जाम को लेकर एससी पहले हिंदी और इंग्लिस में ही एक्जाम कराता था लेकिन अब यह तेरा रिजनल लेंग्वेज में एक्जाम कराएगा जो कि आपके सामने कुछ इस परगार दिखाई दे रही है आईए हवल्दार के लिए कुछ बाते जानते हैं हवल्दार के लिए वोकिंग यानि दोड़ 1600 मिटर 15 मिनिट में कम्प्लिट करनी होगी वहीं फीमेल के लिए एक किलोमेटर 20 मिन में पूरी करनी होगी और हवल्दार के लिए हाइट 177.5 सेंटिमेटर होनी चाहिए मेल के लिए और चेस्ट 21 सेंटिमेटर होना चाहिए और 5 सेंटिमेटर कुलाने के बाद वहीं मेला की बात करें तो मेलाओं के लिए 152 सेंटिमेटर होनी चाहिए हाइट और वेट होना चाहिए अच्छा स्किलों हम आपको बता दे कि MTS और हवल्दार के लिए एक्जाम एक ही होगा लेकिन हवल्दार के लिए कुछ फिजिकल भी किया जाएगा कि आया एक आएँ आए बात करते हैं सेलेक्शन प्रोसेस के बारे में सुद्धिक्सेटर प्रोसेस के लिए आपको पहले सिबीटी देना होगा जिसके अंदर दोग सेक्षन आएंगे और सभी सेक्षन में पास होना अनिवारी है तोहीं मिनिमिम्म क्वालिपिकेशन की बात करें तो अन्रेजर्व के लिए परिक्षा में 30% OBC और EW 25% और अधर के टेगरी के लिए 25% रहेगा मुमी सेक्षन वो नude